नमस्कार दोस्तों, aaosikhen channel में आपका स्वागत है। आज मैं एक सिंगल कलर का एक बहुत ही खूबसूरत design लाई हूँ जिसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत सुंदर दिखाई देता है। ये design 4 लाइन में बनके तैयार होता है और इसे बनाने के लिए हमें 3 के मल्टीपल फंदे चाहिए और 2 फंदा एक्स्ट्रा। हम 3-3 फंदे गिने तो हमारे पास लास्ट में 2 फंदा आना चाहिए, तो design अच्छी तरह सेट हो जाएगा। Design बताने से पहले आपसे अनुरोध है कि यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें और design और वीडियो अच्छे लगे तो कृपया इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, हम design बनाते हैं। तो ये design सामने की तरफ से बनता है, इसलिए अगर आपको फंदे बनाने हो तो आप रॉन्ग साइड से फंदे बढ़ा सकते हैं। तो design का पहला लाइन है और सामने से, तो हम 2 फंदा उल्टा बुनेंगे, 1 2 और तीसरा फंदा सीधा। तो इन्हीं तीनों फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। 2 फंदा उल्टा और 1 फंदा सीधा। उन अपनी ओर करेंगे, 2 फंदा उल्टा बुनेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे, 1 फंदा सीधा, उन अपनी ओर करेंगे, 2 फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर करेंगे, 1 फंदा सीधा। तो इन्हीं तीनों फंदों को दोहराते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। लास्ट में 2 फंदे बचेंगे जिन्हें हम उल्टा बना लेंगे। तो शुरुआत में भी 2 फंदे उल्टे हैं और लास्ट में भी 2 फंदे उल्टे आ गए। अब ये design का दूसरा लाइन है और रॉन्ग साइड, तो 2 फंदे सीधे और 1 फंदा उल्टा। इन्हीं 3 फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। 2 फंदा सीधा बुनना है और 1 फंदा उल्टा, 2 फंदा सीधा और 1 फंदा उल्टा। तो इन्हीं तीनों फंदों को दोहराते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे और लास्ट में 2 फंदा सीधा। तो ये हमारा दूसरा लाइन कंप्लीट हो गया। अब ये design का तीसरा लाइन है और सामने से, तो 2 फंदा हम उल्टा बना लेंगे अब तीसरे फंदे के, तीसरा फंदा हमारा सीधा है, तो तीसरे फंदे के साइड में एक लाइन नीचे आएंगे। देखिए ये जो छेद है, तो तीसरे फंदे के बगल में साइड में एक लाइन नीचे ये जो छेद है इसमें हम सिलाई डालेंगे और एक लूप निकाल लेंगे और अगला फंदा सीधे वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे। ऊन अपनी ओर करेंगे, अगले दो फंदे उल्टे हैं जिन्हें हम उल्टा बुन लेंगे। उन दूसरी ओर करेंगे, अगला फंदा सीधा है तो सीधे वाले फंदे के साइड में एक लाइन नीचे ये जो छेद है इसमें हम सिलाई डालेंगे, एक लूप निकाल लेंगे और सीधे वाले फंदे को सीधा बना लेंगे। अब उन अपनी ओर करेंगे, अगले दो फंदे उल्टे हैं इन्हें हम उल्टा बना लेंगे। उन दूसरी ओर देखिए अगला फंदा सीधा है तो सीधे वाले फंदे के बाद एक लाइन नीचे देखिए ये जो छेद है इसमें हम सिलाई डालेंगे, एक लूप निकाल लेंगे और सीधे वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे। अब उन अपनी ओर करेंगे, अगले दो फंदे उल्टे हैं इन्हें हम उल्टा बुन लेंगे। उन दूसरी ओर सीधे वाले फंदे के बाद हम एक लाइन नीचे ऐसे सिलाई डालेंगे, एक लूप निकाल लेंगे। अब सीधे वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे। ऊन अपनी ओर करेंगे, अगले दो फंदे उल्टे हैं इन्हें हम उल्टा बुन लेंगे। तो इन्हीं तीन फंदों को दोहराते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। तो हर सीधे फंदे के बाद हम एक लाइन नीचे आएंगे, एक लूप निकालेंगे और फिर सीधे वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे। लास्ट में दो फंदे बचे उल्टे हैं इन्हें हम उल्टा बुन लेंगे। तो ये हमारा तीसरा लाइन कंप्लीट हो गया। अब ये डिज़ाइन का चौथा लाइन है और रॉन्ग साइड, तो दो फंदे सीधे हैं इन्हें हम सीधा बुन लेंगे। और ये देखिए ये हमने लूप निकाला था और ये सीधा फंदा, तो इन दोनों को एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे। उन दूसरी ओर करेंगे, ये दो फंदे सीधे हैं इन्हें हम सीधा बुन लेंगे। उन अपनी ओर करेंगे, ये देखिए ये हमने ये सीधा वाला फंदा है सामने की तरफ से और ये हमने लूप निकाला था, तो दोनों फंदों को एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे। उन दूसरी ओर करेंगे, दो फंदा सीधा, उन अपनी ओर करेंगे। अब इन दो फंदों को एक साथ लेंगे, लूप को और सीधे वाले फंदे को दोनों को एक साथ लेंगे और रॉन्ग साइड से एक उल्टा फंदा बना लेंगे। उन दूसरी ओर अगले दो फंदे सीधे हैं, इन्हें हम सीधा बुन लेंगे। उन अपनी ओर। अब देखिए ये हमारा सीधा फंदा है, तो ये सीधा फंदा और ये बना ये हमने जो लूप लिया था, इन दोनों को हम एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे। तो इन्हीं तीनों फंदों को दोहराते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। पांचवी लाइन में हम अपने पहले लाइन को दोहराएंगे, यानी दो फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। तो उल्टे वाले फंदे को उल्टा बुन लेंगे और सीधे वाले फंदे को सीधा बुनते हुए लाइन कंप्लीट कर लेंगे। अब हम उल्टी तरफ आ गए हैं और ये हमारा छठा लाइन है। तो जो फंदा सीधा दिखाई दे रहा है उसे सीधा बुन लेंगे और जो फंदा उल्टा दिखाई दे रहा है उसे उल्टा बुनते चले जाएंगे। तो दो फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा। जो सीधा है उसे सीधा बुनेंगे और जो फंदा उल्टा है उसे उल्टा उल्टा बुन लेंगे। सीधे पे सीधा और उल्टे पे उल्टा बुनते हुए हमने छठा लाइन कंप्लीट कर लिया। अब ये डिज़ाइन का सातवां लाइन है और सामने से, तो सातवें लाइन को हम तीसरे लाइन की तरह बनाएंगे, यानी कि दो फंदा उल्टा बुनेंगे। सीधे वाले फंदे के बाद एक लाइन नीचे सिलाई डालेंगे, एक लूप निकालेंगे और फिर सीधे वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे। नेक्स्ट दो फंदे उल्टे हैं, उन्हें हम उल्टा बुन लेंगे। उन दूसरी ओर करेंगे। सीधे वाले फंदे के बाद एक लाइन नीचे आएंगे, एक लूप निकालेंगे और फिर सीधे वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे। उन अपनी ओर करेंगे। अगले दो फंदे उल्टे हैं जिन्हें हम उल्टा बुन लेंगे। तो इन्हीं तीन फंदों को दोहराते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। अब ये डिज़ाइन का आठवां लाइन है और रॉन्ग साइड, तो दो फंदा हम सीधा बुनेंगे, उन अपनी ओर करेंगे। अब ये दो फंदे उल्टे दिखाई दे रहे हैं तो दोनों को एक साथ लेकर एक उल्टा फंदा बना लेंगे। उन दूसरी ओर करेंगे। दो फंदे सीधे दिखाई दे रहे हैं, इन्हें हम सीधा बुन लेंगे।
उन अपनी ओर करेंगे और यहाँ पे हमने एक फंदा लूप लिया था तो एक फंदा बढ़ गया था। अब इन दोनों फंदों को एक साथ लेके उल्टा बुन लेंगे तो हमारे जितने फंदे थे वापस उतने फंदे हो जाएंगे। दो फंदा सीधा, फिर दो का एक उल्टा, उन दूसरी ओर दो फंदा सीधा, उन अपनी ओर दो फंदे का एक फंदा कर लेंगे, दो का एक उल्टा, दो फंदा सीधा, दो का एक उल्टा। तो इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इन्हीं चारों लाइनों को दोहराने से छोटी छोटी बूटी का ये खूबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। देखिए फ्रेंड्स, छोटी छोटी बूटी का ये खूब कितना सुंदर डिज़ाइन है। इसे आप अपने sweater में बनाइए, ये बहुत ही सुंदर दिखाई देगा। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है। आशा है आपको पसंद आए होंगे। Please like, share and subscribe. Thanks for watching.